Hello guys, welcome to my channel. Guys, आज मैं क्लास टेंथ का चैप्टर hack driver, जो कि Footprints Without Feet की बुक का चैप्टर है, उसकी समरी इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। गाइस, ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरी स्टोरी क्लियर हो जाए। अगर आप इस स्टोरी को आधा देखोगे तो आपको स्टोरी समझ में नहीं आएगी और आप क्वेश्चंस इजीली अटैम्प्ट नहीं कर पाओगे। सो स्टार्ट करते हैं। गाइस, इस चैप्टर के ऑथर का नेम है हैरी सिंक्लेयर लुइस। इसमें एक यंग लॉयर जो कि खुद ऑथर हैं बताते हैं कि वो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं और अब वो जूनियर असिस्टेंट क्लर्क की जॉब करते हैं, पर वो इस जॉब से बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं हैं क्योंकि उन्हें समन, समन मतलब गवर्नमेंट लेटर्स को देने बहुत चीप चीप जगह जाना पड़ता था, इसलिए उन्हें ये जॉब अच्छी नहीं लगती थी। एक दिन लॉयर बहुत खुश थे क्योंकि उन्हें 40 माइल्स दूर एक न्यू टाउन में जाना था और जिसको लेटर देनी थी वो इस बार कोई क्रिमिनल नहीं बल्कि एक विटनेस था, तो वो बहुत खुश थे और वो सोच रहे थे कि वो जिस गांव में जा रहे हैं वो सुंदर और साफ़ सुथरा होगा, पर ऐसा बिल्कुल नहीं था। वहाँ रिवर्स बहुत ही पोल्यूटेड थी और वहाँ बहुत ही ज़्यादा गंदगी भी थी। फिर उसे वहाँ एक डिलीवरी मैन मिलता है जो दिखने में लगभग 40 इयर्स का था। वो उससे पूछता है, मैंने एक आदमी के बारे में पूछना है जिसका नाम है लूट किंग्स। फिर वो डिलीवरी मैन कहता है, लूट किंग्स उसको तो मैंने अभी देखा था। फिर वो आदमी कहता है, उसे ढूंढना थोड़ा मुश्किल काम है क्योंकि वो हर समय ट्रैवल करता रहता है, कभी इधर कभी उधर। फिर वो कहता है कि शायद वो फिश शॉप के पीछे पोकर गेम खेल रहा होगा। फिर वो डिलीवरी मैन लॉयर से पूछा, क्या तुम्हें जल्दी उसको ढूंढना है? फिर लॉयर कहता है, हाँ हाँ, मुझे बहुत जल्दी उसको ढूंढना है, फिर मुझे दोपहर की ट्रेन पकड़कर वापस भी जाना है। फिर डिलीवरी मैन कहता है कि चलो हम दोनों मिलकर लूट किंग्स को ढूंढते हैं। फिर लॉयर सुनकर बहुत खुश हो जाता है क्योंकि अब उसके साथ एक hack driver मिल गया था जो उसकी मदद कर रहा था। गाइस, hack driver क्या होता है? जो टोंगास चलाते हैं, जो आपको पिक्चर में शो हो रहा है ना, तो इसको हम क्या बोलते हैं? Hack driver.
फिर वो दोनों रास्ते में आपस में बात करते जाते हैं। फिर Hack Driver लॉयर से कहता है कि क्या आप लूट किंग से पैसे लेने आए हैं? वो किसी को भी पैसे नहीं देता। वो कहता है कि मैंने उसके साथ पोकर गेम खेली थी और मैं जीत गया था, उसने अभी तक मेरे पैसे नहीं दिए हैं। फिर Hack Driver कहता है कि अगर वो आपको ऐसे फैंसी ड्रेस में देखेगा तो वो वहाँ से भाग जाएगा। फिर लॉयर कहता है कि नहीं नहीं, मैं उससे कोई पैसे नहीं लेने आया, मैं तो उसको एक लेटर जो कोर्ट से आया है समन वो देने आया हूँ। दोनों फिज़ पहुँच जाते हैं और वहाँ लूट किंग के बारे में पूछते हैं। वो कहता है हाँ अभी तो वो यहीं था, अब वो बार्बर शॉप पर बाल कटवाने गया है। दोनों बार्बर शॉप पहुँच जाते हैं। वो दोनों वहाँ से पूछते हैं आपने लूट किंग्स को देखा है? तो वो कहता है नहीं, मैंने नहीं देखा। फिर वो बार्बर कहता है कि अगर तुम्हें लूट किंग कहीं मिले तो मुझे बताना, क्योंकि मैंने उससे थर्टी फाइव डॉलर लेने हैं। वो दोनों लूट किंग को बहुत ढूंढ रहे थे पर वो कहीं नहीं मिल रहा था। एक बज गए, वो दोनों बहुत हंग्री थे। फिर लॉयर कहता है चलो हम किसी होटल में से कुछ खा लेते हैं। फिर Hack Driver कहता है नहीं नहीं, वो बहुत पैसे लेते हैं और उनका खाना भी अच्छा नहीं होता, इससे अच्छा आप मेरे घर चलिए, मेरी पत्नी वहाँ आपको अच्छा खाना खिलाएगी। फिर वो खाना खाते खाते हिल के व्यू को एंजॉय करते हैं। थोड़ी देर बाद फिर वो दोबारा लूट किंग को ढूँढने निकल पड़ते हैं। फिर Hack Driver लूट किंग के फ्रेंड से पता करते हैं। फिर उन्हें पता चलता है कि वो तो अपनी मम्मी के फार्म में गया है। फिर वो लॉयर को कहते हैं उसकी माँ बहुत तेज़ है। फिर वो कहता है कि लगता है उसे पता लग गया है कि हम उसे ढूंढ रहे हैं, इसीलिए वो अपनी माँ के पास चला गया है। फिर वो फार्म पहुँच जाते हैं। वहाँ उसे एक बूढ़ी दिखाई देती है। फिर वो उसके पास जाकर उससे पूछते हैं क्या आपने लूट किंग्स को कहीं देखा है? फिर वो लेडी चिल्ला कर कहती है मुझे नहीं पता। फिर Hack Driver भी उस लेडी को गुस्से में बोलते हैं कि यह दूसरे शहर से लूट किंग को समन देने आया है और इन्हें हक है कि यह तुम्हारे घर की तलाशी ले सकते हैं। फिर वो ओल्ड किचन की तरफ चलने लगती है। दोनों उस लेडी को फॉलो करने लग जाते हैं। फिर लेडी वहाँ से गर्म रोड निकालती है।
और कहती है, ठीक है तुम तलाशी ले लो, पर अगर मैं तुम्हें बीच बीच में ये गर्म रोड से मारूंगी तो तुम मुझे कुछ नहीं कहोगे। फिर वो hack driver बहुत डर जाता है और लॉयर से कहता है कि चलो यहाँ से भाग जाते हैं वरना ये हमें मार ही डालेगी। फिर लॉयर कहता है हाँ मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। वो दोनों चुप चुप कर तलाशी लेते हैं पर उन्हें वहाँ से कुछ भी नहीं मिलता। फिर hack driver लॉयर को स्टेशन छोड़ देते हैं। उन्हें बहुत बुरा लगता है कि इतनी मेहनत के बाद भी वो लूटकिंग को नहीं ढूंढ पाए। लॉयर को इस टाउन में सबसे अच्छा वो hack driver बिल ही लगा क्योंकि वो बहुत काइंड हार्टेड और हेल्पफुल था। फिर जब लॉयर पहुंच जाते हैं तो उनके बॉस उन पर बहुत चिल्लाते हैं और कहते हैं कि तुम उस न्यू टाउन में दोबारा से जाओगे और इस बार तुम अकेले नहीं जाओगे, तुम्हारे साथ एक और व्यक्ति भी जाएगा। फिर वो दोबारा उस टाउन में उसी फार्म में जाते हैं और वो देखते हैं कि वो hack driver जो उनकी मदद कर रहा था वो वहाँ पे उस बूढ़ी लेडी से बात कर रहा था, जो बूढ़ी लेडी उनको उस टाइम भगा रही थी। फिर वो अपने साथी को बताते हैं कि यही hack driver है जिसने मेरी मदद की थी। फिर उनके जो साथी होते हैं वो कहते हैं ये इन्होंने आपकी मदद की। फिर लॉयर उनसे पूछता है क्यों, आपको कोई शक है? फिर उनके साथी ऑथर को बोलते हैं कि यही तो ओलिवर लूटकिंग है। फिर ऑथर यह सुन के एकदम से शौक में चले जाते हैं, कहते क्या ये लूटकिंग है? वो कहते हाँ ये लूटकिंग है, तभी तो इतनी तुम्हारी मदद कर रहा था लूटकिंग को ही ढूंढने में। फिर वो दोनों ओलिवर लूटकिंग को लेटर पकड़ा देते हैं और ओलिवर लूटकिंग ऑथर से पूछता है कि चलो हम बैठकर कॉफ़ी पीते हैं क्योंकि वो कॉफ़ी वाले ने आपको नहीं देखा था जब आप आए थे। Guys, thanks for watching my video. Guys, if you like my video then please like and share my video and don't forget to subscribe my channel. और आपको ये स्टोरी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल और इस वीडियो को शेयर करें। Thank you, bye guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।